नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों आइए आज के kache karmchari से जुड़ी खबरों को जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर ले लेते हैं अंबाला भास्कर से। आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए यहाँ पर खबर आ रही है, पंप ऑपरेटर का पंद्रह दिन से रुका वेतन जारी होने पर धरना स्थगित। तो यहाँ पर दोस्तों ग्रामीण ट्यूबवेल जो ऑपरेटर हैं, ग्रामीण एरिया में पानी की सप्लाई करने वाले, इनकी जो पंद्रह महीने से वेतन रुका हुआ था, यहाँ पर थोड़ी सी मिसप्रिंट है, ऊपर यहाँ पर दे रखे हैं इन्होंने पंद्रह दिन, तो पंद्रह महीने ही, लेकिन यहाँ पर पंद्रह महीने से इनका जो है रुका हुआ था वेतन, अब उसको जारी कर दिया गया है। ठीक है, तो इस वजह से इन्होंने धरना प्रदर्शन अपना कैंसिल कर दिया है। इनके साथ जो परेशानी वो अलग ही तरह की है। पब्लिक हेल्थ विभाग इनकी आधी सैलरी देता है और साथ में पंचायती राज जो विभाग है वो आधी सैलरी देता है, जिस वजह से कई बार एक विभाग की तरफ से जारी कर दिया जाता है, दूसरे विभाग की तरफ से रह जाती है। इस तरह की जो परेशानी की वजह से सैलरी लंबे समय तक पेंडिंग यहाँ पर दिखा रही है। नेक्स्ट ले लेते हैं महेंद्रगढ़ भास्कर से, बकाया भुगतान को लेकर बीडीपीओ को आज ज्ञापन सौंपेंगे ट्यूबवेल ऑपरेटर। तो यहाँ नारनौल में दोस्तों परेशान है ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटर। अंबाला में तो इनकी सैलरी मिल गई है, लेकिन नारनौल में यहाँ पर नहीं मिली है। तो नौ मई यानी कि आज दोस्तों ये अपने जो है बीडीपीओ कार्यालय यानी कि ब्लॉक अटेली में अपना ग्रामीण ट्यूबवेल ऑपरेटर ज्ञापन देंगे ताकि इनकी सैलरी आ सके। तो पंद्रह से अठारह महीने की जो है सैलरी इनकी रुकी हुई रुकी हुई है कई सारे जो हैं ऑपरेटरों की अब तक। तो पंद्रह से अठारह महीने सैलरी रुकना छोटी बात नहीं होती आज की महंगाई के ज़माने में। नेक्स्ट ले लेते हैं टोहाना से, आंदोलन की तैयारी के लिए अनुबंधित विद्युत कर्मचारी संघ हरियाणा उतरेगा फील्ड में। तो बिजली विभाग में भी हजारों जो कर्मचारी काम कर रहे हैं ठेके पर या फिर अनुबंध पर, किसी भी तरह से एजेंसी के थ्रू या ठेकेदार के थ्रू। तो इन्होंने अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर रोड पर फील्ड में उतरने का जो है निश्चय कर लिया है। इनकी काफ़ी सारी जो मांगे हैं उसको लेकर इन्होंने जो यहाँ पर बैठक की है और इन्होंने उम्मीद जताई है कि इनकी मांगों को मान लिया जाएगा हड़ताल से पहले ही। नेक्स्ट ले लेते हैं हिसार से, सफाई कर्मचारियों ने पेरोल पर किए जाने पर महापौर का जताया आभार। तो यहाँ पर महापौर का आभार जताया है। महापौर जी ने इन पर काफ़ी एक तरह से मान लीजिए दोस्ताना एक पारिवारिक सदस्य की तरह व्यवहार किया और इनको जो है नौकरी सुरक्षा दे दी है। तो एक सौ उनतीस कर्मचारियों को पेरोल पर पहले किया जा चुका था, लेकिन छह कर्मचारी हैं जो कि इन्हीं कारणों से रुके हुए थे। अब उनकी भी कागज कार्रवाई पूरी कर दी गई है, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। पेरोल पर लगातार कर्मचारी करने की मांग उठाते रहते हैं। अगर सीनियर अधिकारी चाहें पक्ष में, कर्मचारी के पक्ष में अगर कुछ करना चाहें तो कर सकते हैं, इसे ये साफ जाहिर है अगर अच्छी नीयत है तो किसी अधिकारी की। तो यहाँ पर भी एक अच्छी नीयत से इनका जो है भला कर दिया है। नेक्स्ट खबर ले लेते हैं जींद भास्कर से, स्वास्थ्य सुपरवाइजर संघ ने की समाप्त दिखाए गए पदों को HKRN यानी कि haryana kaushal rojgar nigam पोर्टल पर अपलोड करने की मांग। तो यानी कि बहुत सारे जो है लगभग पंद्रह सौ पद है उनको समाप्त कर दिया गया था एनएचएम के, ठीक है, सुपर स्वास्थ्य सुपरवाइजर के पद भी थे कुछ इसमें से, तो उनको समाप्त करने के बाद अभी इन्होंने मांग की है कि kaushal rojgar nigam का जो पोर्टल है उस पर इन पदों को दिखाया जाए ताकि जो अनुभवी कैंडिडेट है जिनको हटा दिया गया था वो उसमें अप्लाई कर सके। तो इन्होंने ये मांग यहाँ पर उठाई है। बहुत सारे पद हैं जो उस पर अभी तक जोड़े नहीं गए हैं। हालांकि जो मीटिंग हुई थी पिछली बार उसमें स्पष्ट किया गया था कि लगभग छह सौ से साढ़े छह सौ जो पद ऐसे हैं जिनको जोड़ना है, क्योंकि विभाग के पास वो आए हुए हैं। अब सभी को नहीं जोड़ सकते, वो क्यों क्यों नहीं क्यों नहीं जोड़ सकते? क्योंकि दोस्तों एक ही विभाग ने वही पोस्ट जो है क्रिएट कर दी, अगले विभाग ने भी वही पोस्ट क्रिएट कर दी, तो इस तरह से जो है बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो गई हैं। तो अलग अलग उनको करना है और कौन सी पहले से है कौन सी पहले से नहीं, उनको अलग अलग करके तब जाकर उनको अपडेट करेंगे, तो उसमें समय लग रहा है। नेक्स्ट ले लेते हैं जींद भास्कर से। मंगलवार को सीएमओ जो है ज्ञापन देंगे कर्मचारी। तो यहाँ पर स्वास्थ्य कर्मचारी हैं, यहाँ पर ये ज्ञापन देने की तैयारी कर रहे हैं। आउटसोर्सिंग विंग के कर्मचारी हैं दोस्तों यहाँ पर, ठीक है। यहाँ बताया गया कि महानिदेशक के आदेशों के बावजूद जिन कर्मचारियों का डाटा निगम में अपलोड नहीं हुआ है उनकी हाजिरी जारी रखी जाए। पाँच छः महीने से कर्मचारियों को वेतन व ईपीएफ आई आदि नहीं मिला है, जिस वजह से कर्मचारियों में रोष है। इसलिए सभी आउटसोर्सिंग स्वास्थ्य कर्मचारी संघ हरियाणा संबंधित भारतीय मजदूर संघ ने निर्णय लिया है कि कर्मचारियों की समस्याओं को लेकर मंगलवार को सभी सीएचसी पर जींद सिविल सर्जन के नाम ज्ञापन यहाँ पर सौंपेंगे। तो जींद भास्कर से ये खबर थी। रोहतक से ले लेते हैं, यहाँ पर भी एक परेशानी खड़ी हो गई है। रोहतक भास्कर से देखिए, पीजीआई टेंडर बदलने से सत्रह सॉरी सात सौ जो है सिक्योरिटी गार्ड के वेतन के एक करोड़ रुपए अटक गए हैं। तो वेतन अटक गया यहाँ पर सात सौ सिक्योरिटी गार्ड का। बीस लाख की कीमत की यूनिफॉर्म देने के दबाव में कंपनी ने छोड़ा टेंडर। तो कंपनी ने टेंडर ही छोड़ दिया, जिस वजह से गार्डों का वेतन अटक गया है। सिक्योरिटी गार्ड यहाँ पर लगे हुए हैं, सात सौ सिक्योरिटी गार्डों के सामने ये परेशानी खड़ी हो गई है। तो देखते हैं आगे चलकर क्या कुछ समाधान होगा। टेंडर छोड़ने से तो भले ही मतलब काम चलने वाला शायद नहीं है, जो है वेतन तो जारी करना ही पड़ेगा किसी ना किसी तरह से, लेकिन अगर एक रहे तो शायद जल्दी हो जाएगा। अगर सभी कर्मचारी अगर एकता नहीं दिखाई तो शायद इसमें टाइम लग सकता है। नेक्स्ट ले लेते हैं यहाँ पर रोहतक से ही सड़कों पर उतरे बेरोजगार युवा, प्रदेश भर के कई जिलों में लगाया जाम, मांगी नौकरी। अब प्रदेश के युवाओं ने दोस्तों असली मुद्दे की तरफ ध्यान दिया है। सबसे मुख्य मुद्दा जो होना चाहिए वो होना चाहिए रोजगार का, ठीक है। आज के हालात आप लोगों को पता है, गरीबी, बेरोजगारी, भूखमरी किस तरह से बढ़ रही है और सरकार युवाओं का ध्यान भटकाने के लिए किसी ना किसी तरह की दूसरी चीज़ें उठाती रहती है, चाहे वो धर्म है, जातिवाद के नाम पर किसी ना किसी मुद्दों में वो जो है उनको उलझाए रहती है। ऐसे मुद्दों से ध्यान हटाकर अपने असली मुद्दे पर दोस्तों रोजगार के मुद्दे पर मुख्य रूप से जो है बेरोजगारों को ध्यान देना चाहिए। अगर हर घर में एक नौकरी भी अगर किसी भी तरह से हो जाए, अच्छी अच्छी खासी सी पच्चीस तीस या चालीस हज़ार रुपये तक की एक नौकरी हो जाए, तो सरकार की अस्सी परसेंट स्कीमों की इंसानों को मतलब नागरिकों को ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए कोई छोटी छोटी स्कीम सरकार लेकर आती है, वो छोटे छोटे काम अगर घर पर नौकरी है तो वो आराम से कर सकते हैं युवा अपने आप बगैर किसी के आ, मतलब नीचे काम किए हुए, ठीक है। किसी सरकार के मोहताज उनको होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सरकार छोटी छोटी स्कीमों में युवाओं को उलझा कर रखती है और दूसरे कामों में उलझा कर रखती है, लेकिन नौकरी की बात नहीं करती। तो अब युवाओं ने अच्छे से यहाँ पर मांग उठाई है, बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट ले लेते हैं, आप नेता से मिले कोविड कर्मचारी। तो कोविड कर्मचारी जो हटा दिए गए उनको एक महीने से ज़्यादा हो गया, अभी तक सिर्फ आश्वासन के अलावा इनको कुछ नहीं मिला है। तो इकट्ठा होकर भाई ये जो फतेहाबाद में कोविड कर्मचारियों की यहाँ पर देख सकते हैं, कोविड कर्मचारियों की सबसे पहली आवाज़ उठाई आंदोलन में साथ देंगे अशोक तंवर। तो अशोक तंवर जो आप पार्टी में जो है शामिल हो गए थे शायद, ठीक है, अब इन्होंने यहाँ पर मांग उठाई है कि इनको जो है नौकरी बहाल की जाए कर्मचारियों के दोबारा से। यहाँ पर देख लीजिए, जब प्रदेश सरकार द्वारा इन कोविड कर्मचारियों को हटाने का फैसला लिया गया था तब उन्होंने सबसे पहले इस मुद्दे पर आवाज़ उठाई थी, ठीक है। तो आवाज़ उठाना लगातार उठाना ही पड़ेगी अगर नौकरी को वापस पाना है। तो एक रोजगार मेला ले लेते हैं। आईटीआई जींद में जॉब फेयर दस तारीख को यहाँ पर यानी कि कल को जॉब फेयर लगने जा रहा है। अलग अलग ट्रेड के जो छात्र इसमें भाग ले सकते हैं। दस मई यानी कि कल को ही ये रोजगार मेला लगने जा रहा है। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर साढ़े दस हज़ार रुपये बताई गई है, ठीक है। अप्रेंटिसशिप के तहत शायद ये लिए जाएंगे प्रशिक्षु, यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट ले लेते हैं सर्कस यानी कि सर्व कर्मचारी संघ ने दोस्तों आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर ली है। यहाँ पर इनकी जो मुख्य मांगे देख सकते हैं, सत्ताईस से शुरू हो जाएंगे आंदोलन इनके। पुरानी पेंशन बहाली, निजीकरण, ठेका प्रथा बंद, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करना, पेरोल पर लेना, समान काम समान वेतन जैसी मांगों को लेकर इन्होंने जो है धरना प्रदर्शन का ऐलान कर दिया सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा ने। नेक्स्ट और नेक्स्ट और लास्ट खबर ले लेते हैं। एनएचएम कर्मचारियों ने दी आंदोलन की चेतावनी। तो यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग के एनएचएम कर्मचारियों की बैठक का आयोजन किया गया है। इसमें हरियाणा के सभी जिलों के सदस्य जुटे और संयुक्त रूप से आंदोलन की रूपरेखा तैयार की है। सभी ने सरकार को चेताया कि एनएचएम में शोषित हो रहे कर्मचारियों की मांगों को जल्द पूरा किया जाए, नहीं तो बड़ा आंदोलन किया जाएगा। तो स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी किसी न किसी तरह से लगातार परेशान मतलब हो रहे हैं, लगातार परेशानी लगा उनको बनी ही हुई है, लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया जा रहा है। तो ये थी सारी की सारी आज के कच्चे कर्मचारियों जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारियों जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और साथ में दोस्तों हमने जो है डिस्क्रिप्शन का लिंक अपना जो दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है अपने telegram chanal का। बहुत सारे साथी हैं जो लेटर वगैरह जो मांगते रहते हैं, कोई न्यूज़ है कोई कटिंग है वो मांगते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में दोस्तों अपना जो है लिंक पर क्लिक करके अपना उसको भी ज्वाइन कर लें। हमारा जो telegram chanal है उस पर हम डायरेक्ट खबर डालते हैं, छोटी मोटी कोई वैकेंसी की खबर है, एक दो पोस्ट है वो भी हम वहाँ पर डालते रहते हैं। Thank you very much.